नमस्कार दोस्तों, आप सबका बहुत स्वागत है। आप देख रहे हैं Kahani Kursi Ki, मैं हूं आपके साथ सौरभ शर्मा। रोज की तरह हमारे मेहमान भी हमारे साथ मौजूद हैं, स्वागत करते हैं। हमारे साथ हैं प्रदीप सिंह जी, बहुत स्वागत सर एक बार फिर आपका Kahani Kursi Ki में, आपका अपना प्रोग्राम। हमारे साथ विनोद अग्निहोत्री जी हैं, बहुत स्वागत विनोद जी आपका भी। और रोज की तरह हमारे साथ मौजूद है हर्षवर्धन त्रिपाठी जी भी। हर्षवर्धन जी आपका भी बहुत स्वागत है। कल से लेकर अभी तक देश में जो बहस छिड़ी हुई है इस बात पर नहीं कि देश में मुद्दे क्या हैं, देश में जो अब तक विपक्ष कहता था गरीबी, बेरोजगारी, तमाम बातें, या जो एनडीए की तरफ से, bjp की तरफ से कहा जाता था परिवारवादी राजनीति, सारे लोग भ्रष्टाचारी हैं, अब नाम छिड़ी, अब बहस छिड़ी हुई है इंडिया बनाम भारत की। जितने लोग कल बेंगलोर में गए थे, हर व्यक्ति ने, हर नेता ने अपने ट्विटर हैंडल पर किसी ना किसी तरह इंडिया शब्द को लिखा, इंडिया शब्द का महिमा मान, महिमा मंडन किया और कहा कि यह लड़ाई इंडिया बनाम एनडीए है। दूसरी ओर आपने देखा प्रधानमंत्री ने कल कहा कि एनडीए का मतलब है न्यू इंडिया, डेवलप्ड इंडिया और एस्पिरेशनल इंडिया। और bjp के कई नेता और कई मुख्यमंत्री भी वो तो यहां तक चले गए कि इंडिया शब्द तो अंग्रेजों का दिया हुआ शब्द था, हमारे देश का नाम तो भारत है, हमारे पूर्वज तो भारत के लिए लड़े थे, तो हम तो भारत के हैं और भारत के लिए जरूरी है भाजपा। आज हम जिन चार टॉपिक्स पर बात करने जा रहे हैं, आइए सबसे पहले आपको वो दिखा देते हैं, उसके बाद आज की कहानियों की शुरुआत करेंगे। सबसे पहले जैसा मैंने आपसे कहा, ये इंडिया बनाम भारत की बहस में अब दोनों दल जो हैं या दोनों गठबंधन वो उलझे हुए हमें नजर आ रहे हैं। बेंगलुरु में गठबंधन के नए गठबंधन को नाम दिया गया India, I N D I A, Indian National Developmental Inclusive Alliance. इसको लेकर के भी आम राय अभी ऐसा लगता है कि कल तक शायद लोगों के बीच नहीं थी, उसकी कई कहानियां निकल करके सामने आ रही हैं, किसने नाम दिया, किसको ऐतराज हुआ, कोई कौन प्रेस कॉन्फ्रेंस में नहीं आया, क्यों नहीं बैठा, इन सब बातों पर हम आज बात करेंगे। nitish kumar की बात खासतौर पर हो रही है। nitish kumar को लेकर bjp ये तंज कर रही है कि नीतीश बाबू गए थे बेंगलुरु ये सोचकर कि लौटेंगे तो अब संयोजक कहलाएंगे इसी इंडिया के, लेकिन पहले तो उनको इंडिया नाम पर ऐतराज हुआ, ये उन कहिए चौंक गए क्योंकि उनकी जानकारी, उनकी नॉलेज में नहीं था कि इस नाम पर बात लगभग हो गई है। नाम दिया था राहुल गांधी ने, बढ़ाया ममता बनर्जी में, nitish kumar कुछ कर नहीं पाए। और सबसे बड़ी बात, जब बाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई तो उसमें nitish kumar नहीं थे, लालू नहीं थे, तेजस्वी यादव नहीं थे। कहा गया कि उनको, उनकी फ्लाइट का टाइम हो रहा था, लेकिन फिर किसी ने बताया कि फ्लाइट तो उनकी अपनी थी, चार्टर्ड फ्लाइट थी, उनका अपना जहाज था, तो टाइम की कोई बंदिश नहीं थी, तो फिर क्यों नहीं आए प्रेस कॉन्फ्रेंस में, हम बात करेंगे।
कल की एक और हेडलाइन बने Arvind Kejriwal. Arvind Kejriwal बैठे थे ठीक सोनिया गांधी की टेबल पर, साथ में बैठी थी ममता बनर्जी। लोगों ने पूछा ये दो नेता जो अब तक खुलकर कांग्रेस की किरकिरी करते आए और Arvind Kejriwal तो जाने क्या क्या कहते आए, सोनिया गांधी की गिरफ्तारी की मांग करते आए, उनके बगल में बैठे थे, इनको कांग्रेस पार्टी इतना भाव क्यों दे रही है, इन्हें क्या मिल रहा है कांग्रेस से और कांग्रेस को Arvind Kejriwal क्या दे देंगे, इस पर आज हम बात करेंगे। और चौथा सवाल, नीति आयोग की एक रिपोर्ट जिसमें यह कहा गया कि देश में पिछले पांच वर्षों के अंदर साढ़े तेरह करोड़ लोगों को गरीबी से बाहर निकाला गया। अब देश में गरीबी की कई परिभाषाएं हैं। हम जानते हैं गरीबी रेखा एक चीज होती है जिसमें आपकी न्यूनतम आय कितनी है उसके हिसाब से यह तय होता है कि आप गरीबी रेखा के नीचे हैं या ऊपर हैं, उसकी अलग अलग योजनाएं चलती हैं, सरकारें चलाती हैं। लेकिन एक नया टर्म दिया गया है मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी, बहुआयामी गरीबी, और माना गया कि उस बहुआयामी गरीबी से साढ़े तेरह करोड़ लोगों को लिफ्ट किया है मौजूदा सरकार ने। उसके कई पैमाने हैं, उस पर भी हम बात करेंगे। और इस पर भी विपक्ष को ऐतराज है कि ये केवल नाम बदलकर या नए नए नामों से गरीबी को पुकार करके ये कहना कि गरीबी हटा दी गई, इसका कोई औचित्य नहीं है। लेकिन 2024 के लोकसभा चुनाव की लड़ाई अब इंडिया वर्सेस भारत पर आई। मोदी रोको मोर्चा ने अपने अलायंस का नाम इंडिया रखा तो बीजेपी नेताओं ने हमला बोल दिया। असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिश्व शर्मा ने इंडिया नाम रखने पर ही सवाल उठा दिया और कहा कि ये तो अंग्रेजों का दिया नाम था, हम तो भारत के लोग हैं। जवाब में कांग्रेस ने bjp पर पलटवार किया और कहा कि जिन्हें इंडिया से दिक्कत है वो चले जाएं पाकिस्तान। अभी तक कई बीजेपी के नेता ये कहते थे कि जिनको दिक्कत है हिंदुस्तान से वो चले जाएं पाकिस्तान। नाम की इस लड़ाई में राज्यसभा सांसद कपिल सिब्बल भी शामिल हो गए और उन्होंने कहा कि 2024 की लड़ाई इंडिया वर्सेस मोदी की होगी। कांग्रेस के बड़े बड़े नेता ट्वीट पर ट्वीट कर रहे हैं और हिमंत बिश्व शर्मा के बयान पर हमला बोल रहे हैं। विपक्षी मोर्चे में शामिल हैं आरएलडी के अध्यक्ष जयंत चौधरी, उन्होंने भी हिमंत बिश्व शर्मा के, सम, स, स, के बयान पर सवाल उठाया और कहा उन्हें संविधान पढ़ने की जरूरत है। पवन खेड़ा, उन्होंने कहा ना समझे हैं हिमंता ना समझे हैं सिंधिया, इंडिया ही है भारत, भारत ही है इंडिया। तो आप देखिए अलग अलग दोनों ओर से जो है ये वार पलटवार चल रहा है। इस पर हम लोग बात करेंगे। हमारे साथ जुड़ने जा रहे हैं सुधांशु त्रिवेदी जी, राज्यसभा के सांसद हैं भारतीय जनता पार्टी के, कुछ ही देर में हमारे साथ जुड़ेंगे वो। लेकिन प्रदीप जी, अब सारे मुद्दे छोड़ करके लड़ाई नाम पर शुरू हो गई। कल हम लोग जब थे चर्चा में तभी ये बात आई थी कि इंडिया नाम हो सकता है, और उसके बाद से आप देखिए अब यूं कह देना कि भाई इंडिया से दिक्कत है तो पाकिस्तान चले जाओ, कांग्रेस पार्टी के नेता कह रहे हैं, बीजेपी के मुख्यमंत्री कह रहे हैं इंडिया तो अंग्रेज लाए थे, हम तो भारतवंशी हैं। हम कल ही बात भी हो रही थी कि आप भारत नाम लेकर के आएंगे बीजेपी वाले।
नहीं, सवाल ये है कि नाम बदल जाने से क्या हो जाएगा? पंद्रह लड़कों को अगले ओलंपिक में भेज दीजिए, उनका नाम उसेन बोल्ट रख दीजिए, मेडल लेके आ जाएंगे क्या? भाई नाम यूपीए होता या इंडिया हो गया उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। यूपीए जब जीता सरकार बनाई, एनडीए ने जब सरकार बनाई तो एनडीए के नाम पर या यूपीए के नाम पर तो नहीं चुनाव लड़े, कांग्रेस और बीजेपी के नाम पर लड़े, अपने नेताओं के नाम पर लड़े। तो इसलिए जो है नाम से अब अब कपिल सिब्बल कह रहे हैं कि भारत बन आ, आ, यूपी एनडीए या bjp बनाम जो है इन, इन इंडिया होगा, और हार गया इंडिया तब क्या होगा?
इंडिया होगा।
कहेंगे कि इंडिया हार गया। और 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 उसके बाद जो है चुनाव के बाद अगर टूट गया गठबंधन तो क्या कहेंगे इंडिया टूट गया।
सही सवाल। अभी तो ऐसा लग रहा है जैसे बच्चे खुश होते हैं ना, चढ़ा दिया चढ़ा दिया तुमको, आज देखो मजा आया।
हाँ, मतलब कि मतलब जो जिसको कुछ नहीं मिल रहा हो अचानक कुछ मिल जाए और खुश हो जाए, उस तरह का है। देखिए, अब सवाल यह है कि ये नाम रखा क्यों गया, इसकी ज़रूरत क्या थी? यूपीए तो था। यूपीए याद दिलाता है 2004 से 2014 का शासन कांग्रेस और उसके सहयोगियों का, जिसमें भ्रष्टाचार है, जिसमें भाई भतीजावाद है, क्रोनिक कैपिटलिज्म है, जो भी बुराइयां शासन में हो सकती है सब है। तो उस दाग को छिपाने के लिए एक चद्दर डाली गई है और नया नया नाम लेकर आए हैं। तो नाम, इसमें कोई शक नहीं है।
देखिए नाम इंटरेस्टिंग है, इसमें शक नहीं।
इंडिया का नाम मतलब इंटरेस्टिंग कैसे नहीं हो सकता है, जाहिर है, मतलब देश का नाम है तो उसको कह ही नहीं सकते बहुत बुरा नाम है, तो ये, ये तो कोई भी नहीं कह सकता है, मतलब उस, फिर उसकी समझ पर सवाल उठाना पड़ेगा।
बिल्कुल
तो कुल मिलाकर अब अब देखिए, एक तो यूपीए से छुटकारा पाना था, दूसरा जो मेरा मानना है भाई, बाकी लोग सहमत हो ना हो, वो ये है कि देखिए हमारे देश का चुनाव पिछले 25-30 सालों में एक एक तरह से कहें क्वासी प्रेसिडेंशियल हो गया है, चाहे स्टेट का हो चाहे नेशनल इलेक्शन हो। लोग जानना चाहते हैं नेता कौन है, मुख्यमंत्री कौन बनेगा, प्रधानमंत्री कौन बनेगा।
हम्म
राहुल गांधी को छिपाना है, छिपाना है इस इस सेंस में कि मोदी बनाम राहुल ना होने पाए।
छिपाना है,
इससे कांग्रेस पहले से बचने की कोशिश कर रही थी, बीच में भारत जोड़ो यात्रा और कर्नाटक की जीत के बाद लगा कि नई ट्रैक बदल रही है कांग्रेस, और अब जो है कॉन्फिडेंट हो गई है, राहुल गांधी को प्रोजेक्ट करेगी।
हम्म
लेकिन जैसे ही गठबंधन की बात शुरू हुई, ये मामला फिर पीछे चला गया। और ख़ासतौर से पटना में जिस तरह से राहुल गांधी जो है आकर्षण का केंद्र थे, उसके बाद से जो डेवलपमेंट हुए उससे उससे कांग्रेस को लगा कि इसका नुकसान हो सकता है।
ठीक है।
तो स्ट्रेटजी के नाते कांग्रेस ने एक तरह से कहें पैर पीछे खींच लिए।
अब इंडिया कह देंगे तो उसमें नाम कोई इंडिविजुअल नाम बड़ा हो नहीं सकता उसके आगे।
हाँ, फिर आ, आपने ये तय कर दिया कि कोई इंडिविजुअल नहीं होगा, अब हमारी ओर से कोई प्रोजेक्ट नहीं होगा, तो इंडिया इंडिया का नाम ले लिया तो भाई अब देश का नाम है तो बना बनाम हो गया। लेकिन ये इस बनाम में जो है वो इंडिया नाम रख लेने से कोई बहुत बड़ा परिवर्तन हुआ नहीं। पटना से बेंगलुरु तक पहुंचने में वो कहावत है कि नौ दिन चले अढ़ाई कोस, सिर्फ नाम आप रख पाए दो मीटिंग्स में, और ये तय किया कि एक स्टीयरिंग कमेटी होगी जिसके ग्यारह सदस्य होंगे, वो भी नहीं तय हुए ग्यारह, वो वो अब मुंबई में तय होंगे, पता नहीं तय होंगे कि नहीं।
जी।
तो जिस गति से चल रहा है मामला, उसमें कुल मिलाकर जो जो स्थिति बन रही है, जो सोनिया गांधी ने सिर्फ दो मिनट बोली और सबसे महत्वपूर्ण बात बोली, नहीं नहीं, उन्होंने कहा कि बातचीत सीटों के बंटवारे पर होनी चाहिए।
उनका मैं सुनूंगी।
क्रक्स ऑफ द मैटर वही है, उसी से गठबंधन बनेगा, चलेगा या नहीं बनेगा। सीटों का बंटवारा अगर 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 आपस में सौहार्दपूर्ण वातावरण में हो जाता है, ठीक से हो जाता है, सबकी मंजूरी के साथ हो जाता है, तो ये गठबंधन चुनाव में खड़ा होगा, चुनाव लड़ेगा बीजेपी के खिलाफ, एनडीए के खिलाफ।
ठीक है,
अगर गठबंधन नहीं होता है तो फिर सब अपने अपने रास्ते।
आप कितने ही लंच डिनर करते रहिए,
हाँ, वो लंच डिनर करते रहिए आप 2024 के बाद 2025 तक करते रहिए, लेकिन उसका कोई फायदा नहीं निकलने वाला।
कोई फायदा नहीं होगा। अच्छा, इसकी पॉलिटिक्स पर हम बाद में बात करें और डिटेल में बात करेंगे, लेकिन पहले ये जो नाम को लेकर लड़ाई है विनोद जी, अब देखिए इधर से इंडिया नाम चुनाव विपक्ष को लग रहा है हमने कोई हमने एक बड़ी कोई क्लेवर चीज कर दी है, चालाक चीज कर दी है, बीजेपी फंस गई इसमें। बीजेपी वालों ने कल से आपने देखा कहना शुरू कर दिया, हिमंत शर्मा कह रहे हैं कि हम तो भारतवंशी हैं, हम तो भारत के लोग हैं। कोई कह रहा है कि इस देश में तो लड़ाई इंडिया बनाम भारत की है और हम भारत को रिप्रेजेंट करते हैं, भारत को मोदी चाहिए। लेकिन प्राइम मिनिस्टर कहते हैं कि एनडीए में एन का मतलब है न्यू इंडिया।
वही मैं कहने वाला था कि बीजेपी में हेमंत शर्मा बड़े हैं, मोदी जी बड़े हैं। मोदी जी ने न्यू इंडिया कहा, मोदी जी ने डेवलपमेंटल इंडिया कहा, मोदी जी ने एस्पिरेशनल इंडिया कहा। तो इंडिया शब्द इसका मतलब मोदी जी को स्वीकार है और सबको स्वीकार है।
जी।
अगर देश के संदर्भ में बात की जाए तो इंडिया, तो हेमंत शर्मा तो बेकार ही बहस कर रहे हैं, क्योंकि भारत और इंडिया दोनों एक दूसरे के पर्याय हैं, भाषा का फर्क है। दुनिया में इंडियन गवर्नमेंट कहा जाता है, भारतीय गवर्नमेंट तो नहीं कहा जाता। हम भारत भी मानते हैं चूंकि भारत भी नाम है, तो इसीलिए संविधान में भी इंडिया दैट इज़ भारत लिखा हुआ है। तो खैर वो एक राजनीतिक बयानबाजी है हेमंत शर्मा की। नाम पर मैं आता हूँ, देखिए नाम जो है ये एक पहला कदम है, अंतिम नहीं है।
हम्म।
हम ये कह सकते हैं कि जैसे प्रदीप जी ने कहा कि नाम से सब कुछ नहीं होता, सही बात है।
ठीक है,
नाम से अमर सिंह आप नाम रख दीजिए तो क्या अमर हो जाएगा क्या बच्चा? ऐसा तो नहीं है ना। या धनपाल रख दीजिए तो कोई धन, धन्ना सेठ हो जाएगा।
ठीक है,
लेकिन नाम जब रखा जाता है, नामकरण हम पंडित जी से करवाते हैं, तो नामकरण अच्छा नाम रखें, लेने में अच्छा लगे, बोलने में अच्छा लगे, उसका एक अच्छा कनोटेशन जाए। तो जब नाम रखे जाते थे तो आप देखिए रामायण का जो है कि जो राम का नाम रखा गया, भरत का नाम रखा गया, तो नामों के अर्थ हुआ करते थे। तो एक तरह से नामकरण है। अब नामकरण के हिसाब से इनको आचरण भी करना पड़ेगा, ये चुनौती भी है इनके सामने।
सही बात है, सही बात है, सही बात। अच्छा, हमारे साथ जुड़ रहे हैं इस वक्त भारतीय जनता पार्टी के सांसद, राज्यसभा सांसद, सीनियर लीडर सुधांशु त्रिवेदी जी। सुधांशु जी, बहुत स्वागत है आपका इंडिया टीवी पर।
कल से देखिए ये इंडिया बनाम भारत वाली बहस चल पड़ी है और कांग्रेस पार्टी और विपक्ष के सारे नेता अपने नाम के आगे इंडिया लिख लिख कर ये बता रहे हैं कि कैसी ये लड़ाई जो है 2024 की अब मोदी बनाम इंडिया है या बीजेपी बनाम इंडिया, एनडीए बनाम इंडिया है, और जहां इंडिया लड़ रहा हो वहां किसी और की जीत तो हो नहीं सकती।
देखिए, पहले तो हम ये कहना चाहेंगे कि इसमें जितने भी दल हैं ये सब वो लोग हैं जो पिछले करीब 30-40 सालों से भ्रष्टाचार में डूबे उतराए हुए हैं, खूब लंबे समय तक शासन करके चुके चुकाए हुए हैं, और तमाम ऐसे हैं जो अपना पद छोड़कर भागे और भगाए हुए हैं। कई बार लोग अपना राष्ट्रीय अध्यक्ष का पद छोड़ दिए थे चुनाव हारने के बाद, तो हारे हराए दगे दगाए चुके चुकाए हैं। दूसरी तरफ एनडीए है जिसमें मोदी जी जांचे परखे खरे और तपे तपाए हुए हैं। तो दोनों में एक जमीन आसमान का अंतर है। और इसलिए यहां पर मैं एक और लाइटर नोट पे एक बात कहना चाहूंगा सौरभ जी। बचपन में मुझे याद है, हम लोग तो बहुत बच्चे थे, यहां जो आपके जो वरिष्ठ लोग बैठे हुए हैं इन सबको याद होगा कि जब इंदिरा गांधी जी चिकमंगलूर से चुनाव लड़ी थी तो कांग्रेस के नेताओं ने विपक्षी नेताओं का, उस समय संयुक्त विपक्ष करके था, जनता पार्टी का दौर संभव था, तो उनका मजाक उड़ाते हुए एक नारा दिया था, चिकमंगलूर चिकमंगलूर एक शेरनी सौ लंगूर।
जी।
आज मुझे लगता है कि आज बेंगलुरु में जब ये लोग इकट्ठा हुए हैं तो ये बंगलूर ये बंगलूर एक शेर, और आगे मैं जनता के विवेक पे छोड़ता हूं, वह दृश्य, वो कंट्रास्ट पूरे देश को साफ नजर आ रहा है। तो पहली तो स्थिति यह है। अच्छा, दूसरी बात, इंडिया और भारत की जहां तक बात है, तो अभी जैसे अग्निहोत्री जी कह रहे थे, बात सही है। अगर सिर्फ नाम की बात है तो भारत का अंग्रेजी में नाम इंडिया प्रचलित है, जो नहीं होना चाहिए था मगर प्रचलित है, संविधान में भी लिखा है इंडिया दैट इज भारत. पर अगर कॉन्सेप्ट की बात आती है, क्योंकि विपक्ष तो यह कह रहा ना कि हम तो साहब एक वैचारिक लड़ाई लड़ रहे हैं, द आइडिया ऑफ इंडिया, तो फिर आइडिया ऑफ इंडिया और आइडिया ऑफ भारत में जमीन आसमान का अंतर है। क्योंकि इंडिया शब्द सबसे पहले आज से तेईस सौ साल, साल पहले मेगस्थनीज जो चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आया था, उसने अपनी किताब लिखी है इंडिका। तो ग्रीक और यूनानियों ने सबसे पहले इंडिया नाम दिया था और यूनान और ग्रीक दोनों खत्म हो गए दुनिया से। उसके बाद अंग्रेजों ने नाम दिया। और यह भी एक कितना संयोग देखिए, सुंदर संयोग देखिए, कभी-कभी प्रकृति भी कैसा रच देती है कि हमारी पार्टी का नाम है भारतीय जनता पार्टी और अंग्रेजी में भी भारतीय जनता पार्टी।
उससे पहले भी भारतीय जनसंघ था, अंग्रेजी में भी भारतीय जनसंघ था, मगर कांग्रेस का नाम था स्थापना के समय इंडियन नेशनल कांग्रेस। तब तो हिंदी नाम था ही नहीं, अंग्रेजों का जमाना था, तो नाम भी इंडियन नेशनल ही कांग्रेस था। और इसीलिए दोनों में एक फंडामेंटल डिफरेंस है। मैं याद दिलाना चाहता हूं कि जब 16 मई सन 2014 को मोदी जी के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी और इंडिया, और एक पहले एक बात और कह दूं, हमारे एलायंस का नाम है एनडीए, नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस, जिसे हिंदी में कहते हैं राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन। अब ये जिन्होंने इंडिया नाम दिया अपने अलायंस का, उनसे पूछे उसका हिंदी नाम क्या है, तो मैंने कई बार अपने प्रतिपक्षी प्रवक्ताओं से पूछा तो वो गूगल सर्च करने लगे कि हिंदी नाम क्या है। मतलब अंग्रेजी सोच से शुरू होकर अंग्रेजी में ही खत्म हो गए, अंग्रेजी तक ही सोचा, सोचा ही नहीं कि इसका हिंदी क्या होगा, कोई मतलब ही नहीं रह गया। क्यों? क्योंकि 16 मई 2014 को जब मोदी जी के नेतृत्व में हमें स्पष्ट बहुमत मिला, तो 18 मई 2014 को जिन्होंने हमें इंडिया नाम दिया था, उस इंग्लैंड के बड़े प्रसिद्ध अखबार संडे गार्डियन ने अपने संपादकीय में लिखा कि 16th of May 2014 should be known as India second tryst with destiny and it should be known in Indian history as the day on which Britishers finally left India. उसने कहा कि ज्यादातर समय उन लोगों का शासन रहा जिनका की जिनके ऊपर ब्रिटिश कॉलोनियल लीगेसी को ही वो आगे बढ़ा रहे थे। पहली बार एक ऐसे विचार के हाथ में शासन आया है जिसके ऊपर ब्रिटिश कॉलोनियल लीगेसी का कोई प्रभाव नहीं है। तो वो एक वाटरशेड मूवमेंट था। और संयोग देखिए कि वो सारे दल जो भारत को उससे पहले के दौर की व्यवस्था से ही चलाना चाहते हैं, वो सब इंडिया नाम के साथ जुड़ गए और हम भारत के नाम के साथ। इसीलिए हमारी तो संस्कृति में भी जो कहा गया है, भारत ही नाम सब जगह कहा गया ना, उत्तरम यद समुद्र से दक्षिणम च हिमाद्रि भी वर्षम यद भारत नाम भारतीय से संतति। और इसीलिए चाहे हमारी पार्टी हो या कोई नारा भारत माता की जय लगाया जाता है, इंडिया माता की जय तो होता नहीं है, क्योंकि इंडिया एक कंट्री है और भारत माता है, जीवंत राष्ट्र है, प्रेरणा के स्रोत है।
जी
इसलिए भगवान ने भी कितना सुंदर संयोग रचा कि इंडिया बनाने वाले वही थे जो उस मानसिकता के साथ थे जो संडे गार्डियन ने लिखा, और आज भी उसी मानसिकता को आगे ले जाना चाहते हैं। तो बस ये एक अंतर है कि एक वो चाहता है कि, और आज भी देखिए वही बोले राहुल गांधी जी अभी कुछ महीने पहले जाके बोले थे, why the so called defenders of democracy Europe and America are oblivious of the fact and they are not reacting. यानी आज भी जाके याचक की मुद्रा में उनके आगे खड़े हैं। और हम क्या कहते हैं कि India is the mother of democracy, Bharat लोकतंत्र की जननी है।
जी,
जमीन आसमान का अंतर है इस सोच और उस सोच में, तो वैसा ही लगता है संयोग से यथा नाम तथा गुणा, तो जैसे गुण थे वैसा ही नाम भी मिला है।
अब देखिए, उन्होंने अपने नाम, अपना नाम इंडिया रख लिया, आपकी पार्टी के नाम में भारत है। अब लोगों को यह समझ में नहीं आ रहा कि क्या 2024 की लड़ाई में, आपकी इस चुनाव में हमें इंडिया और भारत में चुनाव करना पड़ेगा। हम तो गर्व से कहते हैं वी आर इंडियन, हम गर्व से कहते हैं हम भारतीय हैं, दोनों में गर्व महसूस करते हैं।
देखिए, मैंने पुनः एक बात स्पष्ट कर दूं। पहली बात तो अगर शॉर्ट फॉर्म इतना है तो आज तक मैंने इंडियन नेशनल कांग्रेस को इंक बोलते तो नहीं सुना किसी को। आईएनसी है ना, तो इंक बोलते सुना है आपने कभी? तो अब यहां पर इंडिया, चलिए कोई बात नहीं। अगर यहां पर सिर्फ भाषा का अंतर है, क्या आप कहेंगे हमें भारतीय होने पर गर्व है and we are proud to be Indian, तो दोनों में भाव समान है। पर जब आप कहते हैं कॉन्सेप्ट ऑफ इंडिया और भारत की अवधारणा, अब यहां पे जमीन आसमान का अंतर है। और उल्लेखनीय बात यह है कि इंडिया नाम भी इंडस रिवर से पड़ा था और संयोग से अब इंडस रिवर भी हमारे इलाके में नहीं रही, और संयोग से वही पार्टी जो आज नेतृत्व कर रही है उसी ने अपनी कार्य समिति में प्रस्ताव पारित करके देश का वो विभाजन किया कि वो इंडस से जहां इंडिया नाम पड़ा था ज्योग्राफिकल कॉनोटेशन में, वो हिस्सा भी बाहर कर दिया।
लेकिन लेकिन कल से हम देख रहे हैं कांग्रेस पार्टी के प्रवक्ता, और मुझे लगता है आपको भी शायद कहा किसी ने कि भाई इंडिया नाम से दिक्कत है तो पाकिस्तान चले जाओ।
आ, देखिए, हमने तो आपसे बात कही ना, मैंने तो मैंने उन लोगों से भी पूछा कि इसका हिंदी में नाम बता दो, नहीं बता पाए ना, नहीं बता पाए वो हिंदी में नाम। फिर एक डिबेट में एक सज्जन गूगल सर्च करके बोले तो कहते हैं भारतीय राष्ट्रीय लोकतांत्रिक समावेशी गठबंधन। अब अगर हमने कहा इसको हिंदी में कर दे तो भार लो स, तो ये तो भार लोग हो गया।
अभी तो कंफ्यूजन कल तक तो ये भी थी कि वो डी का मतलब क्या है, डी डेवलपमेंटल है या डेमोक्रेटिक है, क्योंकि पवार साहब लिख रहे थे डेमोक्रेटिक, बाकी लोग लिख रहे थे डेवलपमेंटल, तो मुझे लगता है बाद में जाकर के समझ में आया होगा कि इसको हमें क्या कहना है। लेकिन अब ठीक है, अब उसमें अब उसमें क्लैरिटी है, डेवलपमेंटल ही है वो।
आ, देखिए, मैं इसीलिए मैं आपसे कह रहा हूं कि यह अंग्रेजी की सोच के अनुसार ही यह विचार उनका आगे बढ़ा। और मैं एक पंक्ति पुरानी कह देना चाहता हूं कि आज़ादी के 75 साल हो गए, मगर मानसिकता देखिए अभी कहां पे रुकी हुई है कि जो हम लोग कहते थे कि आ, हो गए हैं स्वप्न सब साकार कैसे मान ले हम, टल गया सर से व्यथा का भार कैसे मान ले। अब आप बताइए, उसमें आ, उस आ, गीत में एक पंक्ति आती है कि आ, न संयम व्यवस्था न एक आत्मता है, भरी है अभी तक मनों में गुलामी, और वही राग अंग्रेजियत का पुराना सुनाते बड़े लोग नामी गिरामी। भटकती मधुर जिंदगी की पदों में अभी मुक्ति गायन स्वरों में न पहुंचा, उगा सूर्य कैसा कहो मुक्ति गाये, उजाला करोड़ों घरों में न पहुंचा। अब यही स्थिति है ना कि 75 साल के बाद भी आपने कितना बढ़िया बताया कि वरिष्ठ नेता कह रहा है कि अभी वही नहीं क्लियर था कि डी का अर्थ डेमोक्रेसी है कि क्या है। मैंने जितने प्रवक्ताओं से पूछा कोई हिंदी का नाम बता ही नहीं पाया।
अरे देखिए, उनकी कोशिश सुधांशु जी ये है, पटना में याद कीजिए ममता बनर्जी जब प्रेस कॉन्फ्रेंस में आई थी तो उनसे कहा कि एक संवाददाता ने, किसी ने मीडिया के आदमी ने सवाल पूछा कि आप लोग विपक्ष से ऐसा ऐसा कहना, उन्होंने कहा हमको विपक्ष मत कहिए, हम विपक्ष नहीं है, हम देशभक्त हैं। अब कल जो इंडिया नाम रखा है उसके बाद भी मैसेज ये है कि हम हैं असली देशभक्त, सामने वाले तो ढोंगी हैं, आप लोग तो ढोंगी हैं, हम असली पेट्रियट हैं। तभी एक बार जब पीडीए नाम चला था उसमें भी पेट्रियट शब्द रखने की बात थी।
देखिए क्या होता है कि नाम से ज्यादा काम का महत्व होता है, तो कौन देशभक्त है उसे कहने की जरूरत नहीं पड़ती है, देश की जनता स्वयं स्वीकार करती है। और दूसरा मैं बात कह दूं, अभी आपने ममता बनर्जी जी का उल्लेख किया, आप सोचिए कितना बेहतरीन गठबंधन है कि चंद दिन पहले की तो बात है जब पश्चिम बंगाल के पंचायत चुनावों में कांग्रेस और कम्युनिस्ट पार्टी कार्यकर्ताओं की हत्याएं हुई और अपने कार्यकर्ताओं की हत्याओं के को भूलकर एक दूसरे को गले लगाने लगे। अब इससे ज्यादा आप समझ सकते हैं बेबसी और लाचारी क्या हो सकती है, इसका आप इमेजिनेशन कर सकते हो। फिर सीताराम येचुरी जी का बयान भी आ गया कि नहीं नहीं, नहीं हमारा जो गठबंधन है वो पश्चिम बंगाल में नहीं रहेगा। यानी स्थिति यह है, एक मैं मजाक में एक बात कहना चाहता हूं सौरभ जी, बचपन में हम लोगों ने एक कविता सुनी थी और उस कविता मुझे पूरी नहीं याद है, उसमें यह था कि एक लड़की है जो पढ़ी लिखी नहीं है तो वो अपने पति को चिट्ठी लिखवाती है। चिट्ठी लिखने के बाद वो उससे कहता कहती है कि अच्छा पहला और आखिरी वर्ड मैं लिख लूंगी। तो बहुत उसको समझा के जाते पहला क्या लिखना, तो उन्होंने कहा पहला लिखना प्राणनाथ और अंतिम लिखना आपके चरणों की दासी, तो वो बहुत खुश हो जाएंगे। पर वो बाद में भूल गई और उसने पहला लिखा चरणदास और अंतिम में लिखा आपके प्राणों की प्यासी। तो आज मुझे ऐसा ही नजर आ रहा है कि बेंगलुरु में तो सब एक दूसरे के चरणदास बन रहे हैं और कलकत्ता में इनकी पार्टियां एक दूसरे के खून की प्यासी। तो मुझे ऐसा लगता है कि इन पार्टियों का जो चरित्र है, और या एक और मजाक में कह दूं, आपको अगर पुरानी फिल्म याद हो मुगले आजम, तो उसमें एक डायलॉग था कि मुझे वो तख्त हरगिज कबूल नहीं जिसके पाए अनारकली के जनाजे पे रखे हो, मगर इन पार्टियों को देखिए, इन्हें तो उस तख्त की जो ख्वाबों ख्यालों में तख्त है उसकी इतनी बेसब्री है कि पाए अगर कार्यकर्ताओं के जनाजे पे भी रखे हो तो इन्हें कोई गुरेज नहीं।
जी, लेकिन आप देखिए इंटरेस्टिंग बात क्या है कि कल की उस बैठक के अंदर ऐसा लगा कि दो लोगों को खास तौर पर कांग्रेस पार्टी प्लेकेट करना चाहती थी, कह लीजिए, या उनको अटेंशन तो देना चाह ही रही थी। एक ममता बनर्जी, दूसरे Arvind Kejriwal, दोनों बैठे थे सोनिया गांधी की मेज के ऊपर। ये दोनों वो लोग हैं जो खुल करके वोकल रहे हैं कांग्रेस पार्टी के लिए, अब मतलब उनके खिलाफ बोलते रहे।
देखिए, यहां पर भी एक और बात कहूं, केजरीवाल जी वही थे जिन्होंने कांग्रेस के विरुद्ध असंसदीय शब्दों का भी प्रयोग किया, बेईमान शब्द ही नहीं, चोर शब्द का प्रयोग किया। शीला दीक्षित जी के विरुद्ध 2013 के चुनाव में याद करिए, वो पोस्टर लगा के ईमानदार या बेईमान, और सारी संसद चोर है। और अब याद करिए, अभी तो फिर दोबारा वो वीडियो वायरल हो रहा है, बच्चों की कसम खाता हूं कि कभी कांग्रेस के साथ नहीं जाऊंगा, और फिर बेंगलुरु में जाते हुए जैसे सिजदे में दिखाई पड़े। तो इसी कारणों से भारत की राजनीति में नेताओं के प्रति जो विश्वसनीयता का संकट या क्राइसिस ऑफ क्रेडिबिलिटी है वो क्रिएट होता है। और ऐसी स्थिति जो मैंने आपको बताई ममता बनर्जी जी के लिए, अब एक दूसरे के प्राणों के प्यासे, एक दूसरे को चोर बेईमान कहने वाले, एक दूसरे के विरुद्ध जी जान से लड़ने वाले, और फिर कहते हैं कि हम एक साथ हैं। और आज भी पूछा जाए कि वो कितनी सीटें देंगे तो शायद उसके बारे में उन विचार। और मैं अंत में एक और बात कहूंगा जो प्रधानमंत्री जी ने कल कही कि सवा दो सौ सीटें तो ऐसी हैं जहां एनडीए का पचास प्रतिशत से ऊपर वोट है, यानी सब मिल जाए तो भी फर्क नहीं पड़ता। और सब मिलके वोट जो कोई सोचते हैं, आपके यहां सब इतने वरिष्ठ और विशेषज्ञ पत्रकार बैठे हैं, ये सब जानते हैं, अनुभव में सब मुझसे अधिक हैं कि राजनीति में कहा जाता दो और दो का जोड़ हमेशा चार नहीं होता, सोच समझ रखने वालों को कुछ नादानी दे मौला। और वो व्यवहारिक दृष्टि से भी आप देख चुके पिछले उत्तर प्रदेश के चुनाव में सपा बसपा गठबंधन हुआ तो लगातार आप तो स्वीप कर जाएंगे, भारतीय जनता पार्टी उखड़ जाएगी, इसके बावजूद अब तीन चौथाई सीटें जीत के आए, क्योंकि दो और दो का जोड़ हमेशा चार नहीं होता। कितनी ग्राउंड पे केमिस्ट्री होती है वो भी सोचना अपने आप में एक विचार करने का विषय है।
एक सवाल हर्षवर्धन जी का। जी
हाँ सुधांशु जी, आपकी बात जो ज़्यादातर आपने कही उससे असहमत होने की स्थिति बड़ी कम बनती है, लेकिन एक स्थिति तो कल से बनी है ना, और ये मुझे नहीं समझ में आ रहा है कि भारतीय जनता पार्टी जिसमें विचार के लेवल पर बड़ी स्पष्टता होती है, आप यहाँ कह रहे हैं कि जब कॉन्सेप्ट की बात आती है, विचार की बात आती है तो फिर अलग हो जाता है, लेकिन कल से भारतीय जनता पार्टी के बड़े बड़े नेता इंडिया बनाम भारत कर रहे हैं, ये कितना ठीक लगता है आपको? क्योंकि लोग जो हैं जब एस्पिरेशनल इंडिया की बात नरेंद्र मोदी करते हैं, स्टार्टअप इंडिया की बात करते हैं, खेलो पढ़ो जीतो इंडिया की बात करते हैं, तो इसमें ये इंडिया बनाम भारत के नैरेटिव में भारतीय जनता पार्टी क्यों फंस रही है?
आ, आ, बहुत अच्छा आपने बात कही। उसका कारण यह है कि हम दुनिया के शायद बड़े इकलौते और विचित्र देशों में से एक हैं जिसका हिंदी में अलग नाम है या भारतीय भाषा में अलग नाम है और अंग्रेजी में अलग नाम है। दुनिया में ऐसा नहीं है। चाइना चाइना ही है, रशिया रशिया ही है, जापान जापान ही है, ब्रिटेन ब्रिटेन ही है, जर्मनी जर्मनी है, सब भी। चूंकि हमारे यहां भाषा में अलग है और हमारे यहां अंग्रेजी भाषा भी पर्याप्त रूप में बोली जाती है, तो इसलिए जब आप कहते हैं कि चाहे संभावनाओं से भरा हुआ उत्साहित भारत, और फिर आप कहते हैं कि जुबिलेंट इंडिया या एस्पिरेशनल इंडिया, तो वो सिर्फ भाषांतर है।
पर जब आप विचार के अंतर की बात करते हैं तो मैंने साफ कहा इंडिया शब्द की उत्पत्ति कहां से है कि साहब इंडस रिवर के इधर का ज्योग्राफिकल इलाका, वहीं से तो इंडिया आया, सारे लोग इस पे तो किसी को असहमत नहीं। और भारत शब्द की उत्पत्ति कहां से है? संस्कृत के दो शब्दों से मिलकर बना है, भा जिसका अर्थ होता है प्रकाश, ज्ञान का प्रकाश, और रथ का अर्थ होता है लगा हुआ। भारत यानी ज्ञान के अनुसंधान में निरंतर लगा हुआ, which is in the perpetual pursuit of the light of knowledge. तो दोनों में जमीन आसमान का अंतर है। इसीलिए जब हम कॉन्सेप्ट के स्तर पे आते हैं तो इंडिया और भारत में जमीन आसमान का अंतर है। लैंग्वेज में चूंकि हमारे साथ एक ऐसी स्थिति है कि हमारे देश के दो भाषाओं में दो अलग नाम हैं, तो उस संदर्भ में आप देखते हो तो सिर्फ भाषाई अंतर है।
विनोद अग्निहोत्री जी,
मैं हर्षवर्धन जी के ही सवाल को थोड़ा आगे बढ़ा रहा हूं अपने तरीके से। एक तो सुधांशु जी, एक मैं थोड़ा सा संशोधन कर दूं, चीन के भी तीन नाम हैं, हिंदी में चीन, अंग्रेजी में चाइना और मंदारिन भाषा में चुंगख्वा बोलते हैं उसको। जैसे हम भारत बोलते हैं उसे चुंगख्वा बोलते हैं, तो उनके भी अलग अलग, अंग्रेजी में चाइना बोलते हैं। तो अलग अलग स्थानीय भाषाओं में नाम देशों के हैं। यूनान बोलते हैं, ग्रीस बोलते हैं, मिस्र बोलते हैं, इजिप्ट बोलते हैं। तो इस तरह अब मैं बात कर रहा हूँ उसकी, आपने बिल्कुल सही कहा कि भारत का विचार जो है वो सदियों पुराना है, हजारों साल पुराना है, उसका कोई समय सीमा नहीं है कब से शुरू हुआ। और इंडिया जो आपने कहा कि मेगस्थनीज की किताब से वहाँ से शुरू होता है, ये थोड़ी बात उनको विश्व शर्मा जी को भी बता दीजिएगा कि अंग्रेजों ने नहीं, मेगस्थनीज की किताब से इंडिया आया है, तो आपके मुख्यमंत्री हैं एक, तो उनको बता दीजिए, थोड़ा जानकारी उनकी ठीक हो जाएगी। दूसरा ये है कि जब आप आइडिया की बात कर रहे हैं तो बिल्कुल सही बात है, आइडिया ऑफ इंडिया और आइडिया भारत, भारत ज़्यादा विशाल है, व्यापक है और सतत सनातन है। तो फिर स्टार्टअप इंडिया की जगह स्टार्टअप भारत क्यों नहीं होना चाहिए? स्टार्ट मेक इन इंडिया की जगह मेक इन भारत क्यों नहीं होना चाहिए? मे, मेड इन इंडिया की जगह मेड इन भारत क्यों नहीं होना चाहिए? डिजिटल इंडिया की जगह डिजिटल भारत क्यों नहीं होना चाहिए? तो कहीं ना कहीं आपके भी जो सरकार के जो शीर्षक हैं, टाइटल हैं, कॉन्सेप्ट है, उसमें इंडिया, आइडिया ऑफ इंडिया आ ही जाता है। इसको कैसे व्याख्या व्याख्या करेंगे?
आपने जो बहुत अच्छी बात कही मान्यवर, आपने जितने भी नाम लिए ये कार्यक्रमों के नाम लिए और अंग्रेजी में नाम लिए। जैसे स्टार्टअप इंडिया, स्टार्टअप भी अंग्रेजी का शब्द है, इंडिया भी अंग्रेजी का शब्द है। स्किल इंडिया, स्किल भी अंग्रेजी का शब्द है, इंडिया भी अंग्रेजी का शब्द है। तो ये तो भाषांतर है। पर जब आपने आइडिया ऑफ की बात कही तो आइडिया ऑफ इंडिया और आइडिया ऑफ भारत में जमीन आसमान का अंतर है, क्योंकि उनके लिए इंडिया एक स्टेट है और, और भारत जो है शाश्वत सनातन राष्ट्र है, और ये सदा सर्वदा से इसकी स्थिति वो है जो श्री अरविंद घोष ने कहा था कि शरीर में जो स्थान आत्मा का है, इस विश्व में वो स्थान भारत का है। और इसीलिए भारत वो एक अलग राष्ट्र है, मतलब जिसके लिए कहा गया गायंती देवा किल गीत कानी धन्यास्तुते भारत भूमि भागा। देवता जिसकी स्तुति में गीत गाते हैं वह भारत भूमि धन्य है। और क्या श्रेष्ठता है, स्वर्गापवर्गास्पद भाग हेतु भवंति भूया पुरुषा सुरस्तात्। स्वर्ग के समस्त सुखों का भोग करने के बाद मनुष्य रूप में यहां जन्म लेने को लालायित रहते हैं, क्योंकि मोक्ष यहीं से मिलता है। तो मोक्ष भूमि भारत है, मोक्ष भूमि इंडिया नहीं है। इंडिया ठीक है, इंडिया ट्रेडिंग के लिए प्रयोग हो सकता है, विचार और उसके आधार के ऊपर इंडिया और भारत में अंतर, इसलिए बहुत अच्छी बात है। इक्कीसवीं सदी में जो हमारा स्वतंत्रता थी, तंत्र में अभी स्व शायद पूर्णता स्थापित नहीं हुआ था, तो चलिए जो उन्होंने नाम रखा है यह स्व को भी और परिभाषित भी करेगा और स्थापित भी करेगा।
वैसे देखिए, ये बातें तो हमारे देश में आपसे नहीं, जब संविधान लिखा जा रहा था तब से चल रही हैं प्रदीप जी। उस वक्त भी ये विचार चला कि इसमें कि इंडिया नाम डाला जाए या भारत डाला जाए। फिर आज हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा है India that is Bharat, India जो कि भारत है। तब ये भी कहा था किसी ने कि इसको उल्टा करिए, भारत दैट इज इंडिया ऐसे लिखिए। फिर वो अर्थ में वैसे ही लिखा गया इंडिया दैट इज भारत. और ये भी इंटरेस्टिंग है कि ये नाम राहुल गांधी ने सुझाया है, जिनके ऊपर आरोप ये लगता है कि वो देश विदेश में जाकर भारत की बदनामी करते हैं। आप भी कुछ जोड़ना चाह रहे थे?
नहीं, मैं एक प्रश्न पूछना चाहता था सुधांशु जी से कि ये जो गठबंधन बन रहा है इसमें देखिए ऐसे लोग मिल रहे हैं जिनके आपस में बात करने की भी संभावना नहीं थी। Arvind Kejriwal और कांग्रेस पार्टी, ममता बनर्जी और सीपीएम, ममता बनर्जी सीताराम येचुरी का नाम लें बैठक में, उनकी चर्चा करें, ये ये इस बैठक से पहले कल्पना करना थोड़ा मुश्किल था। तो क्या इस गठबंधन की संभावना ने भारतीय जनता पार्टी के लिए 2024 का रास्ता थोड़ा मुश्किल कर दिया है?
देखिए, प्रदीप जी ने जो प्रश्न पूछा है, अक्सर लोगों के मन में बात आता है, परंतु आप जरा सा तथ्य में देखें, उन्होंने दो लोगों का नाम लिया, Arvind Kejriwal जी और ममता बनर्जी जी। ममता बनर्जी जी के नाम पर दिल्ली या पंजाब में कितना वोट मिल सकता है सबको पता है, या केजरीवाल जी से बंगाल में कितना वोट मिल सकता है। तो ये सब लोग तो अपनी तरफ से पूरी जी जान लगा के लड़े ही हैं, इसमें तो कहीं कोई समस्या नहीं है। अब जो इन्होंने कहा कि हमारा वोट, ये अगर वोट ट्रांसफर कराने की स्थिति है तो सिर्फ एक कांग्रेस पार्टी है, यानी अगर सेक्रीफाइस करना होगा तो कांग्रेस को करना होगा, क्योंकि उसका दो परसेंट, चार परसेंट, छह परसेंट सही, पर हर राज्य में वोट है। और ये सारी पार्टियां क्या चाहेंगी कि कांग्रेस तो हमको वोट ट्रांसफर कर दे, हम कांग्रेस को कुछ नहीं देंगे, क्योंकि जिन राज्यों में कांग्रेस भाजपा का सीधा मुकाबला है, चाहे मध्य प्रदेश हो, राजस्थान हो, छत्तीसगढ़ हो, वहां इन पार्टियों का कुछ नहीं है। तो अब अंततः तो राहुल गांधी जी को तय करना होगा कि वो कितनी और कैसी कुर्बानी देने को तैयार है। फिर मैं कह रहा हूं, मगर vote as it is transfer नहीं होता है, वोट ट्रांसफर करवाना इतना आसान काम नहीं होता है। इसीलिए तो इसलिए मैं, वो एक अलग विषय है, विचार करने का विषय, परंतु मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूं, आपकी बात बिल्कुल सही है, जो एक दूसरे को देखने को तैयार नहीं है, और जब मिलते हैं तो एक दूसरे से नजर चुराते हैं। तो मुझे वो पुराने गीत की पंक्ति याद आती है जो विपक्ष के इस गठबंधन पे सटीक लगती है कि मिलो ना तुम तो हम घबराएं, मिलो तो आंख चुराएं, हमें क्या हो गया है। वही स्थिति है, दूर रहते हैं तो कहते नहीं नहीं मिलना जरूरी है, और जब मिलते हैं तो एक दूसरे की तरफ नजर मिलाकर बात भी करने से कतराते हैं।
सुधांशु जी, एक सवाल और आता है, चूंकि कल से जब से ये नाम हुआ है ये गठबंधन का संक्षिप्त इंडिया, और आपने भी अभी बहुत विस्तार से बताया, डिबेट भी इस पे खूब चल रही है। मुझे ध्यान में नहीं आता है कि इंडिया बनाम भारत की इतनी बड़ी बहस, और ठीक है चूंकि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ और भारतीय जनता पार्टी इसको चलाते रहे, लेकिन संविधान सभा की बहस के बाद इतनी बड़ी बहस, चूंकि अब सब कुछ सोशल मीडिया पर होता है, ज्यादा डेमोक्रेटिक हो गया है, सबको अपनी बात रखने का अधिकार है, तो क्या इसको इस तरह से भी देखा जाना चाहिए कि 2024 का चुनाव इंडिया बनाम भारत पर होगा और जिसके लिए भारतीय जनता पार्टी को माना जाता है, ये कहीं किसी एजेंडे में नहीं है जैसे राम मंदिर है या 370 है, लेकिन जैसे मैं जिस शहर से आता हूं वो इलाहाबाद प्रयागराज हो गया, फैजाबाद अयोध्या हो गया, तो क्या आने वाले समय में यानी 2024 के बाद इंडिया दैट इज भारत, इसकी आवश्यकता नहीं रह जाएगी? भारत था, भारत है, भारत रहेगा।
देखिए, आपने बहुत अच्छी बात कही, तभी तो मैंने अपने प्रारंभिक वक्तव्य में भी ये कहा कि तो इसे तो मैं एक ईश्वरीय संयोग मानता हूं कि वो भारत बनाम इंडिया जो एक वैचारिक विषय था, जो उस ढंग से पॉलिटिकल डिस्कोर्स में नहीं आ रहा था, अब वो कांग्रेस या राहुल गांधी जी या उनके जो अंग्रेजी माइंडसेट के सलाहकार हैं या जिसने भी दिया हो, या हमें आइडिया नहीं है, वो उनको ज्यादा बेहतर पता होगा, उन लोगों ने इन्हें लाकर स्थापित कर दिया। और जब स्थापित कर दिया तो क्या होता है, यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत, यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत, अभ्युत्थानम अधर्मस्य तदात्मानं सजाम्यहम्। तो मुझे लगता है भारत का उत्थान होने का जब समय आया है और वो पूरे स्वाभिमान के साथ आया है, तो जितना ग्लानि, जितनी हमारे विचार में शंकाएं, जितना पराधीनता का भाव था, उस सब की ग्लानि का समय आ रहा है। इसीलिए यह विचार भी, और आज जब आपने कहा डेमोक्रेटिक है, सोशल मीडिया के ऊपर है, बहुत डिफेंड करना है उसको मुश्किल होगा जो लोग पहले बताने का प्रयास करते थे, तो मुझे लगता है वो भी अपने बहुत अच्छे और स्वाभाविक रूप में आएगा। बल्कि मैं यूं कहूं, यह भारतीय विचार का और परिमार्जन और परिष्कार करने का माध्यम बनेगा।
मैं इसको थोड़ा सा और उन्होंने जो इशारों में कहा और स्पष्टता से कह देता हूं, सुप्रीम कोर्ट तो ऑलरेडी ये बॉल सरकार के कोर्ट में डाल चुका है। सुधांशु जी, इंडिया का नाम बदल के भारत किया जाए, ये प्रश्न लेकर के, मांग लेकर के व्यक्ति सुप्रीम कोर्ट गए थे। उन्होंने वो अर्जी स्वीकार नहीं की, लेकिन कहा यह करना है तो सरकार को करना है।
आ, मुझे लगता है आ, सरकार को करने वाला विषय से पहले जरूरी होता है कि जनता की उसके ऊपर सहमति हो, तो जाने में या अनजाने में या बचकाने में कांग्रेस ने वह परिस्थिति उत्पन्न कर दी है कि अभी जनता के दरबार में तो यह विषय आ ही गया है, और फिर क्या वो वाली बात क्या होगी वो तो एक अलग विषय है।
नहीं तो सुधांशु जी, मतलब जनता के विमर्श में विषय आ गया, कांग्रेस ने जैसे कर दिया जाने अनजाने बचकाने में जो भी है, क्या सरकार के स्तर पर सरकार क्या करेगी वो अलग बात है, और आप उसका लिए जवाब भी नहीं दे सकते क्योंकि आप पार्टी के प्रवक्ता हैं, सरकार के नहीं, वो सरकार के प्रवक्ता जाने। लेकिन क्या भारतीय जनता पार्टी अपने सारे लिटरेचर में, सारे उसमें इंडिया शब्द को हटा के भारत शब्द इस्तेमाल करेगी? चुनाव प्रचार में भी कहीं भी इंडिया शब्द नहीं होगा।
आ, इस आ, मैं विनोद जी पहले ही मैंने स्पष्ट कर दिया, सिर्फ भाषांतर का विषय है, भाषा तो इंडिया और भारत एक है। जब विचारांतर का विषय है या अवधारणा का विषय है तो दोनों में जमीन आसमान का अंतर है। अवधारणा में हम भारत है, इसीलिए हमारी पार्टी के हर कार्यक्रम में भारत माता की जय लगता है। कभी आपने नहीं देखा होगा इंडिया माता की, या इंडिया वर्ड ही नहीं प्रयोग होता है, भारत माता की जय ही होता है।
नहीं तो भारत माता की जय तो सब जगह लगता है, वो तो कहीं भी होता है भारत माता की जय।
तो वो भारत माता की जय है, भारत माता की जय है।
वो तो नेहरू जी ने भी भारत माता ही कहा था अपने उसमें।
हाँ, तो इसीलिए वो जय भारती माता की होगी। और एक और बात बता दूं, लोगों को शायद ध्यान, आप लोग तो वरिष्ठ हैं, आपको पता होगा ये जो मदर इंडिया शब्द प्रयोग किया गया था सबसे,
लेकिन भारत अपने आप में पुल्लिंग है सुधांशु जी, भारत अपने आप में पुल्लिंग है, भारत अपने आप में पुल्लिंग है, भारत माता आगे वो,
हाँ मैं मैं उसी बिंदु पे आता हूं मान्यवर। नहीं नहीं, हम हाँ हमारे यहां हर चीज स्त्रीलिंग मानी गई है मान्यवर। गीता भी माता, गंगा भी माता, गौ भी माता, गायत्री भी माता है, धरती भी माता है, प्रकृति भी माता है, इसलिए भारत भी माता है, क्योंकि सारे प्रकृति के उपादान शक्ति के ही स्वरूप माने गए हैं।
लेकिन आकाश माता नहीं है, ऐसा नहीं है सुधांशु जी कि सब कुछ स्त्रीलिंग है, आकाश माता नहीं है, आकाश पूर्व पिता ही है।
खैर
अच्छा चले,
नहीं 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 सुनिए तो, अरे मान्यवर आप विद्वान होके कैसी बात कर रहे हैं?
नहीं बताइए ना।
आकाश प्रकृति का अव्यक्त स्वरूप है। मैंने वर्ड क्या बोला? प्रकृति के सारे उपादान शक्ति स्वरूप हैं। आकाश तो अव्यक्त है, उस अव्यक्त से प्रकृति निकली है। तो जैसे ही शक्ति का उद्भव हुआ है, वरना आकाश तो सदैव था, जब प्रकृति नहीं थी तब भी था। वो एक फिलोसॉफिकल डिस्कशन हो जाएगा।
हाँ ठीक है, चलिए उस पर फिर, फिर कभी बात करेंगे आराम से।
मैं जो कहने का प्रयास कर रहा हूं, मैं सिर्फ ये कह रहा हूं कि आज जो भी यह विषय आपने लाया है यहां पर, मुझे लगता है एक और बात याद दिला दूं। बहुत से लोग कहेंगे मदर इंडिया शब्द प्रयोग होता था, शायद उन्हें पता नहीं होगा। कैथरीन मेयो की किताब तो पढ़े जाके 1927 की मदर इंडिया, इतना घटिया वर्णन किया है भारत के बारे में, उस मदर इंडिया कॉन्सेप्ट में इतना घटिया वर्णन किया है कि महात्मा गांधी को लिखना पड़ा उसके बारे में कि हर शहर के नीचे गटर होते हैं, पर कोई गटर के बारे में ही लिखकर उस शहर के बारे में लिखे तो यह उचित नहीं है। गटर तो लंदन के अंदर भी हैं। जो उन्होंने लिखा कैथरीन मेयो ने वो ऐसा ही है। मगर अफसोस की बात यह है कि ज्यादातर लोगों ने अब विचार पढ़ना और इवन अपने ही नेताओं के बारे में भी सोचना, उनके विचार पढ़ना भी छोड़ दिया है, इसलिए वो इसी दिशा में आगे बढ़ते चले जा रहे हैं। और मैं मानता हूं कि ये एक अच्छा परिवर्तन हुआ है जिससे कि अच्छा विमर्श होगा और अच्छे विमर्श से सकारात्मक निष्कर्ष निकलेगा।
एक अंतिम प्रश्न सुधांशु जी, आपको जाना भी है। आ, अभी बात चल रही थी ममता बनर्जी, Arvind Kejriwal, इन सबको कांग्रेस पार्टी क्यों साथ लेना चाहती है, ये क्या दे देंगे कांग्रेस पार्टी को। कांग्रेस पार्टी के बहुत से नेता नहीं टीवी पर बोलते, मीडिया में बोलते, लेकिन पीछे इस बात को स्वीकार जरूर करते हैं कि देश के अंदर नरेंद्र मोदी के खिलाफ कोई बहुत भयंकर हवा चल रही हो, ऐसा वो भी नहीं मानते। लेकिन इसीलिए यह जरूरी है कि ये लोग सब साथ आए। आपको सत्ता से बेदखल करना उनका पहला लक्ष्य होगा, लेकिन आ, आपकी संख्या कुछ कम हो जाए, पूर्ण बहुमत ना नरेंद्र मोदी को मिल पाए, इतना भर भी अगर वो कर पाते हैं तो वो भी बहुत होगा उनके लिए, और वो ये सब लोग मिलकर शायद शायद उनको लगता है वो कर सकते हैं।
आ, मतलब मतलब इसका कुछ कुछ ये हुआ जिसे उत्तर भारत के ग्रामीण अंचलों में एक कहावत होती है कि पी ना पाओ तो ढरकाए जरूर दो। यानी अगर खुद पानी पीने की स्थिति ना हो तो मेज एज को हिला के पानी गिरा दो कि कोई दूसरा ना पी पाए। इसका मतलब विपक्ष का मंतव्य और द्रष्टव्य सिर्फ इतना ही है कि किसी प्रकार से कोई ऐसी परिस्थिति बने कि इस देश में मजबूर सरकार बने, और हमारी स्थिति क्या है, मजबूत सरकार बने। और एक मैं गंभीर बात कह देना चाहता हूं, देखिए भारत और चीन में जो अंतर आया ना, जानते कहां से आया? आज का जो माइटी चाइना है, it is an aftermath of Tiananmen Square 1989। और दुर्भाग्य से भारत में 1989 से लेकर 2014 तक 25 साल गठबंधन सरकारों का दौर रहा। उस ढंग से निर्णायक प्रभावी कदम उठाने की स्थिति ही नहीं बन पाई, और यही 25 साल थे जिसमें चीन हमसे बहुत आगे निकल गया। पहली बार 2014 के बाद एक मजबूत निर्णायक सरकार मिली, जिसके लिए 140 करोड़ देशवासियों का अभिनंदन है, ताकि वह ऐसे निर्णय ले सके जो भारत आगे बढ़े, फिर चाहे पांचवी अर्थव्यवस्था बनना हो या चौथा बड़ा स्टॉक एक्सचेंज बनना हो या ऑटोमोबाइल में थर्ड लेवल पे आना हो या मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग में सेकंड लेवल पे आना हो अथवा इंफ्रास्ट्रक्चर में फर्स्ट लेवल पे आना हो, 48 करोड़ लोगों को वो देना हो और उस स्थिति में आके खड़े होना हो जो मैं विनम्रता से कह सकता हूं चीन भी नहीं है कि रशिया कहे कि India is our traditional ally और वो हमको एस फोर हंड्रेड दे, और अमेरिका कहे कि India is our strategical ally और वो हमको नाटो कंट्री के बाहर पहला प्रीडेटर ड्रोन दे। तो मुझे यह भी लगता है कि भारत किस दिशा में आगे बढ़ रहा है। अब प्रबुद्ध जनता यह भी समझती है कि मजबूत सरकार और मजबूर सरकार के अंतर से देश के भविष्य और दुनिया में भारत की स्थिति में क्या अंतर आता है।
हाँ, सुधांशु जी, इसी से जुड़ा हुआ सवाल मेरे मन में आया, क्योंकि आपने कहा कि निर्णय लेने वाली सरकार है और बहुत बड़े बड़े निर्णय लिए हैं, चाहे आप डिमोनेटाइजेशन कहें, चाहे आप 370 कहें, तीन तलाक कहें, या जो भी हम जिसको कहते हैं डिसरप्टिव डिसीजंस लिया। अब यूसीसी या ये इंडिया बनाम भारत, कौन सा ज्यादा मजबूत विमर्श होगा जो 2024 के चुनाव में जाता हुआ दिख रहा है?
बहुत बढ़िया सवाल है आपका।
देखिए, यूसीसी धारा 370 श्री राम जन्मभूमि का विषय, ये पिछले बहत्तर वर्षों से हमारे स्थायी मुद्दे हैं और जब जब जैसी परिस्थिति बनी हमने उसका समाधान करने का प्रयास किया है, तो इसका चुनाव से कोई मतलब नहीं है। और मैं ये भी मानता हूं कि इंडिया बनाम भारत का भी चुनाव से कोई मतलब नहीं है, परंतु उसी प्रकार जैसे मैं मानता था श्री राम जन्मभूमि का भी चुनाव से कोई मतलब नहीं था, मगर अफसोस की बात है कि विपक्ष ने ही इन मुद्दों को बार बार लाकर चुनाव का मुद्दा बनाया। और मैं यदि यह कहूं तो गलत नहीं होगा कि जो आज इंडिया के साथ खड़े हैं वो तथाकथित बाबरी मस्जिद के साथ भी खड़े थे, और जो आज भारत के साथ खड़े हैं वही भव्य श्री राम मंदिर के साथ भी खड़े थे। जो आज इंडिया के साथ खड़े हैं उनके जमाने में आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक के आगे हम याचक के रूप में खड़े थे। जो भारत के साथ खड़े हैं उनके जमाने में हम बहुत आगे बढ़े थे। जो इंडिया के साथ खड़े हैं उनके जमाने में रेट ऑफ इन्फ्लेशन, महंगाई की दर 10 परसेंट से ऊपर रहा करती थी ऑन एन एवरेज। 2005 से 8 का दौर छोड़ दें, और विकास की दर सदैव महंगाई की दर से नीचे रहती थी। और जो भारत के साथ खड़े हैं वहां विकास की दर सदैव महंगाई की दर से ऊपर रहती थी और लगभग लगभग डेढ़ से पौने दो गुनी ऊपर रहती थी। तो इसलिए विकास हो या सर्वस्पर्शी जन कल्याण का कार्य हो अथवा राष्ट्रीय सुरक्षा हो, जो लोग इंडिया के साथ खड़े थे वो कौन थे कि 26/11 के हमले के बाद ठीक नौ महीने बाद जुलाई 2009 में शर्म अल शेख में ज्वाइंट डिक्लेरेशन पाकिस्तान के साथ शामिल लिखते हुए ये लिखते थे कि आतंकवाद से शांति वार्ता प्रभावित नहीं होगी, और उस ज्वाइंट डिक्लेरेशन का पार्ट बलूचिस्तान भी होता था। यानी हम मान रहे हैं कि हमारा बलूचिस्तान में इन्वॉल्वमेंट है। और ये वो होते थे जिनके लिए बराक ओबामा ने अपनी किताब प्रॉमिस लैंड में लिखा कि 2010 में मनमोहन सिंह जी से वार्ता के आधार पर कि 26/11 के बाद भारत की फौज आक्रमण करने को तैयार थी या कोई बड़ी कार्रवाई करने को तैयार थी, मगर उस समय की कांग्रेस सरकार ने इसलिए अनुमति नहीं दी कि उसके उपजे वातावरण से भाजपा को लाभ हो सकता है।
जी।
और जो भारत के साथ खड़े उन्होंने ये स्थिति बनाई, पूरी बालाकोट तो उड़ी बालाकोट तो छोड़िए, वो स्थिति बनाई कि पाकिस्तान की नेशनल असेंबली में वहां के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट का वो बयान याद करिए कि उसने कहा, शाह महमूद कुरैशी साहब जो उस समय फॉरेन मिनिस्टर थे वो आए, आर्मी चीफ आए और उनके पांव कांप रहे थे। ये फ्लोर ऑफ द हाउस पे दिया गया बयान है। और उन्होंने कहा खुदा का वास्ता है, शाम तक अभिनंदन को वापस कर दो वरना इंडिया अटैक कर देगा। ये अंतर है कि कहां पर वो उनके जमाने में था, कहां चाहे तो इसीलिए राष्ट्रीय सुरक्षा, अर्थव्यवस्था, राष्ट्रीय स्वाभिमान, राष्ट्रीय गौरव, जन कल्याण, सब में जमीन आसमान का अंतर है। इसीलिए मैं अंत में सिर्फ यह कहूंगा कि अरुण गगन पर महाप्रगति का अब ये मंगल गान उठा, करवट बदला, अंगड़ाई ली, सोया हिंदुस्तान उठा। जो शायद सोए हैं उनको भी जगाने का काम खुद ब खुद ये सब बातें कर देंगी जो विपक्ष ने उठाया।
बहुत धन्यवाद सुधांशु जी आपके समय का। अब विपक्ष ने ये इंडिया नाम चुन करके आपके पिच पर आकर खेलने का फैसला कर लिया है गलती से या नहीं, इस पर आगे चर्चा होती रहेगी। बहुत शुक्रिया आपका।
आ, उनका कहना है कि ठीक है, अच्छा ही हुआ कांग्रेस पार्टी ने, विपक्ष ने जो है इंडिया नाम दिया, अब भारत क्या है कम से कम हमें लोगों को यह बताने का मौका मिलेगा। आपको लगता है कि बीजेपी इस इंडिया वर्सेस भारत की इस आ, कल से जो बहस चल रही है इसको भी स्पिन कर सकती है अपने फायदे के लिए?
नहीं, दरअसल आप देखिए नौ साल का, साढ़े नौ साल का कार्यकाल जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का है, इस बाइनरी को बार बार उभारने की कोशिश हुई है कि हमको देश को कॉलोनियल माइंडसेट से निकालना है, उस प्रवृत्ति से बाहर लाना है, लोगों को ये एहसास कराना है कि हमारी संस्कृति गर्व करने लायक है, उसमें शर्म करने वाली कोई बात नहीं है। और जो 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 ये कॉलोनियल माइंडसेट ने पैदा किया था कि जो भी भारत का है वो वो खराब है, गलत है, रूढ़िवादी है, पिछड़ पिछड़ेपन वाला है, वो ऐसा है नहीं। तो उसको कांग्रेस पार्टी ने ये नाम देकर एक तरह से उस बाइनरी को मेन स्ट्रीम में ला दिया। अभी तक बीजेपी कर रही थी, प्रधानमंत्री बोल रहे थे, तो लोगों को मतलब दूसरा पक्ष नहीं दिखाई दे रहा था। आप आप एक तरफा जो है आप हमला करते रहें या एक तरफा बोलते रहें, प्रलाप करते रहें और उधर से कोई जवाब ना आए तो उसका अलग असर होता है, जवाब आना शुरू हो तब उसका अलग असर होता है। तो ये
अब मैं आपसे एक सवाल, मैं सवाल मतलब सोच रहा था ये पूछूं कि नहीं पूछूं, लेकिन इस सरकार में तो बड़े बड़े फैसले लिए गए तो कुछ भी हो सकता है। अब ऐसा नहीं कि किसी को आप मान लें कि अकल्पनीय है। क्या इंडिया का नाम भारत रखा जा सकता है ऑफिशियली? उसके पीछे लोग कहेंगे चुनाव था, सब था, इन्होंने इंडिया रख दिया था। मान लीजिए इसके जवाब में भारत सरकार कहते हैं जैसे अभी तुर्की ने तुर्की कर दिया अपना नाम,
हाँ। बेईमान हो गया बर्मा का नाम, बदलते
हम्म
आज ऑफिशियल
रहते।
नहीं नहीं हो सकता है, लेकिन मुझे नहीं लगता कि 24 के पहले हो सकता है, लेकिन हो सकता है, इसमें कोई आश्चर्य की बात नहीं है।
नेम क्या चेंज हो सकता है भारत का? अच्छा।
और भारतीय जनता पार्टी में जनसंघ के समय से बहुत से लोग थे जिन थे और हैं जिनका मानना है कि भारत का नाम भारत ही होना चाहिए, इंडिया नहीं, शुरू में ही नहीं होना चाहिए था, हो गया तो बदल देना चाहिए।
इंडिया टीवी हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।